आज का जो टॉपिक है हमारा वो है Date & Time Function, जिसमें सबसे पहले हम यूज़ करेंगे नाउ का। मैंने क्या यूज़ करा, equal to now, bracket open close और एंटर। क्या दे दिया हमारे पास यहाँ पे, Date & Time रिटर्न दिया है। वही नेक्स्ट फंक्शन देखें, मैंने क्या यूज़ करा, today, ब्रैकेट ओपन क्लोज और एंटर। यहाँ पे क्या करा, डेट दिया। जो भी Date & Time Function आपके सिस्टम में होगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे करंट डेट देगा और यहाँ पे Date & Time देगा। अब ये डेट है, इससे मेरे को क्या करना है, ईयर को अलग करने हैं। क्या करना है, ईयर को अलग करने हैं। जिसमें इस डेट में देखेंगे आप पहले, पहले क्या दिया है, पहले तो मंथ है, फिर डे है और लास्ट में क्या है, ईयर है। अब यहाँ से मेरे को ईयर को सेपरेट करना है। मैंने क्या लिखा, ईयर, डेट को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। क्या रिटर्न दे दिया, ईयर को अलग करके दे दिया। वही मंथ को सेपरेट करना है तो मैंने लिखा मंथ, डेट लिया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। क्या करा, मंथ को अलग करके दे दिया। इसी तरीके से हम डे का यूज़ करेंगे। मैंने डेट लिया, ब्रैकेट क्लोज एंड एंटर। क्या दिया हमें, डे निकाल के दे दिया। नेक्स्ट मैंने यूज़ करा डेट। अब डेट के लिए क्या चाहिए, ईयर, मंथ और डे। मैंने ईयर को सेलेक्ट करा, कॉमा, ये मंथ हो गया, comma, day, bracket close, enter. क्या करा, तीनों को मर्ज करके हमें एक डेट के फॉर्मेट में प्रोवाइड कर दिया है। नेक्स्ट इसी तरीके से ये Date & Time है। अब इसमें से क्या करना है, आर को अलग करना है। मैंने सिंपली क्या लिखा, आर लिखा, Date & Time को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। क्या करा, आर को अलग करके दे दिया। इसी तरीके से हम मिनट को सेपरेट कर सकते हैं। मैंने लिखा मिनट, Date & Time को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। यहाँ पे क्या रिटर्न दिया, मिनट दे दिया। इसी तरीके से हम क्या यूज़ करेंगे, सेकंड का। मैंने सेकंड लिखा, Date & Time लिया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। तो यहाँ पे क्या शो कर रहे हैं, सेकंड। जैसे हमने यहाँ पे डेट बनाया ना, वैसे यहाँ पे टाइम भी बना सकते हैं। मैंने क्या लिखा, टाइम। टाइम के लिए क्या चाहिए, आर चाहिए। मैंने आर सेलेक्ट करा, कॉमा, देन क्या है, मिनट। मैंने मिनट को यूज़ करा, कॉमा, सेकेंड। तीनों को मर्ज कर देगा और क्या बना देगा यहाँ पे, टाइम। टाइम अभी क्या है, 180, तो यहाँ पे शो कर रहा है।
पूरे साल में कितने हफ्ते होते हैं? बावन या तिरपन। कितने हफ्ते होते हैं? बावन या तिरपन हफ्ते होते हैं। और डेज कितने होते हैं? सेवन। अब यहाँ पे जो डेज शुरू होता है Excel में वो संडे से शुरू होता है। अगर एक रिटर्न आता है मीन संडे, दो मंडे। मैंने इसको ड्रैग कर लिया सेवन तक और यहाँ पे मैंने इसको ड्रैग करा और यहाँ पे मैंने लिखा संडे। नेक्स्ट इसको भी मैंने ड्रैग कर लिया। अब यहाँ पे क्या है, मैंने एक डेट ले लिया, जैसे आज का ही डेट है ये, और मेरे को ये जानना है ये कौन सा हफ्ता चल रहा है इस साल का। तो मैंने क्या यूज़ करा, वीक नम, डेट को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज और एंटर करा। क्या रिटर्न दिया, 53। ये कौन सा वीक चल रहा है, 53 वीक्स चल रहा है। अब यहाँ पे क्या है, ये वीक डे, मैंने लिखा वीक डे, डेट को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। रिटर्न क्या आया हमारे पास, वन। वन मीन्स क्या है, संडे है। आप कोई सा भी डेट ले सकते हो। मैंने यहाँ पे एक डेट ले लिया, जैसे कि five ten two thousand twenty two. इसमें कौन सा डे था ये, तो क्या यूज़ करेंगे, वीक डे। मैंने डेट को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। ये कह रहा है कि थ्री, थ्री मीन्स कौन सा डेट था, ट्यूसडे। इसी तरीके से वीक नम, मैंने क्या यूज़ करा, वीक नम, और डेट को आपने सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। ये क्या बता रहा है, ये कौन सा वीक था, ट्वेंटीथ वीक। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, ई डेट और eomonth. ई डेट मतलब end of date, eomonth मतलब एंड ऑफ मंथ। सपोज मान लो आपने किसी कंपनी में ज्वाइनिंग लिया फिफ्टीन सितंबर को, और वहाँ पे आपका जो ड्यूरेशन है जॉब का वो 24 मंथ्स का है, और 24 महीने के बाद आपको जॉब से टर्मिनेट कर दिया जाएगा। तो कौन सा टाइम है, कौन सा डेट है जब आपका ड्यूरेशन ख़त्म होगा, उसके लिए यूज़ करेंगे ई डेट का। मैंने क्या यूज़ करा, स्टार्ट डेट, स्टार्ट डेट ले लिया, कॉमा मंथ्स, मंथ्स लिया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। इस तरीके से वैल्यू आएगा। इसको हम क्या करेंगे, डेट के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करा शॉर्ट डेट, मतलब टाइम पीरियड कब ख़त्म हो रहा है, 15 सितंबर में 24 महीनों को ऐड किया जाए तो 15 सितंबर 2024 होता है। लेकिन eomonth क्या होता है फिर, मैंने लिखा एंड ऑफ मंथ, इसमें भी यूज़ करना है स्टार्ट डेट, comma months bracket close enter. इसको शॉर्ट डेट में कन्वर्ट करते हैं अगेन। मैंने इसको शॉर्ट डेट में कन्वर्ट कर लिया पहले। दोनों में फ़र्क क्या है? जो एंड ऑफ मंथ है ना, वो 24 महीने के बाद उस उस मंथ का जो एंड ऑफ डेट है ना, दैट इज़ थर्टीथ सितंबर, वो डेट निकाल के देगा। लेकिन एंड ऑफ डेट में क्या है कि आपने 15 को ज्वाइनिंग लिया तो 15 को ही ख़त्म होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे डेट में चेंज कर दिया, मैंने 15 के बदले मैंने यहाँ पे 20 कर दिया, एंटर करा। एंड ऑफ डेट में क्या हुआ, डेट तो चेंज हो गया बट एंड ऑफ मंथ में वही मंथ है, लेकिन उस महीने के लास्ट तक गया है। अब देखो यहाँ पे एक कंपनी का रूल ये है कि आप चाहे 10 बजे एंट्री करो, साढ़े दस बजे या सवा दस बजे, आपको कंपनी के लिए एट आवर्स थर्टी मिनट्स देने ही देने हैं। तो फिर आप का ऑड टाइम क्या होगा वो निकालना है। तो मैंने यहाँ पे यूज़ करा equal to time, time function का मैंने यूज़ करा, क्या लिखा है आर, मैंने आर लिखा और इसमें इन टाइम को मैंने सेलेक्ट करा और प्लस करा मैंने आर को, कामा, देन क्या नेक्स्ट यूज़ करना है मिनट, मैंने लिखा मिनट, इसमें इन टाइम को ही लेना है, ब्रैकेट क्लोज, प्लस करा मैंने मिनट को। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या कह रहा है सेकेंड, मैंने लिखा सेकेंड, इन टाइम को सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, प्लस करेंगे सेकंड, बट सेकंड तो नहीं है, leave it, bracket close, enter. इसको मैंने ड्रैग करा तो ये क्या निकाल के दे दिया, और टाइम निकाल के दे दिया है। नेक्स्ट क्या है, सिंपली डेट में डेज को प्लस करना है। सपोज मान लो आप किसी कंपनी में ज्वाइनिंग लिया और 45 डेज का ट्रेनिंग है और आपका ज्वाइनिंग हुआ फिफ्टींथ जैन को, तो ट्रेनिंग खत्म कब होगा? कुछ नहीं करना है, सिंपली डेट में प्लस करेंगे डेज को। क्या करा वो, हमें डेट बता दिया कि 1 मार्च 2022 को क्या होगा, आपका ट्रेनिंग खत्म हो जाएगा। अगर माइनस करना है आपको डेट को तो माइनस भी कर सकते हैं। ये डेट लिया, माइनस कर दिया मैंने 45 डेज को, तो सिंपली क्या करा, 45 डेज सब्ट्रैक्ट करके हमें डेट दे दिया। ये 45 दिन पहले वो कौन सा डेट था, 1 जनवरी 2021 था। अब यहाँ पे क्या है ना, एक डेट दिया है, उसमें से क्या करना है मेरे को, मंथ को अलग करना है, डे को अलग करना है और ईयर को अलग करना है। उसमें भी अलग अलग फॉर्मेट में। उसके लिए फंक्शन जो यूज़ करेंगे ना वो है टेक्स्ट फंक्शन। मैंने क्या यूज़ करा, टेक्स्ट, वैल्यू को सेलेक्ट करा, कॉमा।
अब क्या कह रहा है, फॉर्मेट टू टाइम्स एम, क्या करेगा, मंथ निकाल के दे देगा। वहीं पे मैंने यूज़ करा टेक्स्ट, वैल्यू लिया, comma formats three times M, bracket close, enter. क्या रिटर्न दिया हमें, मंथ ही दिया बट टेक्स्ट के फॉर्म में लिखा आ रहा है। नेक्स्ट मैंने यूज़ करा टेक्स्ट, वैल्यू को सेलेक्ट करा, कॉमा फोर टाइम्स एम, तो यहाँ पे कंप्लीट जनवरी लिखा आएगा। अगेन मैंने यूज़ करा टेक्स्ट, डेट को सेलेक्ट करा, कॉमा टू टाइम्स डी, क्या निकाल के देगा, डेज को निकाल के दे देगा फिफ्टीन। मैंने लिखा टेक्स्ट, अगेन डेट का फॉर्मेट लिया, कॉमा थ्री टाइम्स डी, क्या रिटर्न देगा, डेज, बट वहाँ पे डेज लिखा रहेगा टेक्स्ट के फॉर्म में, सैटरडे। नेक्स्ट टेक्स्ट, वैल्यू को लिया, कॉमा फोर टाइम्स डी, क्या रिटर्न दिया, सैटरडे। यहाँ पे शॉर्ट में लिखा, यहाँ पे फुल फॉर्म में। मैंने यूज़ करा नेक्स्ट टेक्स्ट, वैल्यू को सेलेक्ट करा, comma two times Y, Y return देगा ईयर। नेक्स्ट मैंने लिखा टेक्स्ट, वैल्यू को सेलेक्ट करा, comma four times Y, 2022 complete year separate करके दे दिया। अगर मान लो यहाँ पे डेट है और इसमें मेरे को क्या करना है, ये जानना है कि कौन सा डेज है, जो टेन मई है वो कौन सा डे में था ये, उसके लिए क्या यूज़ करेंगे, मैंने यूज़ करा टेक्स्ट, डायरेक्टली, डायरेक्टली मैंने वैल्यू लिया, कॉमा कोटेशन, मैंने लिख दिया थ्री टाइम्स टी, कोटेशन बंद, ब्रैकेट बंद। डायरेक्टली हमें क्या बता देगा, डेज बता देगा, कौन सा डे था वो टेन मई को, कौन सा डे था, ट्यूसडे। अगर आपने लिखा टेक्स्ट, इस वैल्यू को सेलेक्ट करा, comma quotation four times D लिखेंगे तो भी डेज ही निकाल के देगा, ट्यूसडे कंप्लीट लिखा रहेगा। नेक्स्ट क्या है, networkdays और networkdays.intl। मैंने क्या यूज़ करा, networkdays start date, start date मैंने डेट ले लिया, comma end date, bracket close, enter. क्या करा यहाँ पे, डेज निकाल के दे दिया, बट यहाँ पे दो दिन को हटा दिया, that is Saturday and Sunday.
तो networkdays क्या करता है, दो डेट के बीच में आपको डेज काउंट करके देता है, बट वो किसको रिमूव करता है, दो दिन को हटा देता है, सैटरडे और संडे को। नेक्स्ट मैंने क्या यूज़ करा, networkdays.intl इंटरनेशनल। इसमें अलग-अलग तरीके से हम डेज को रिमूव कर सकते हैं, जिसमें मैंने लिया start date comma end date comma. अब कौन सा डे को रिमूव करना है, तो हमारे पास एक लिस्ट है, उस लिस्ट से आप क्या करोगे ना, जिस डेट को रिमूव, रिमूव करना है, जैसे कि यहाँ पे मैंने चूज़ करा संडे ओनली, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज एंटर। क्या करा, दोनों डेट के बीच में डेज दे रहा है, बट क्या रिमूव कर दिया, संडे को हटा दिया। इसी तरीके से मैंने यूज़ करा days360 और स्टार्ट डेट लिया कॉमा एंड डेट। इसका काम भी क्या है, दो डेट के बीच में डेज निकाल के देना। कितने डेज हुए, 1066। अगला क्या है, datedif. datedif में क्या हम यूज़ करेंगे, यहाँ पे यहाँ से मेरे को ईयर को काउंट करना है, मंथ को काउंट करना है और डेज को काउंट करना है। उसके लिए हम यूज़ करेंगे datedif का। मैंने यूज़ करा datedif bracket open start date comma end date comma quotation में मैंने लिखा वाई दैट इज ईयर। क्या करा, ईयर रिटर्न दिया इस दोनों डेट के बीच में कि कितने साल का गैप है, दैट इज फॉर 4 इयर्स। मैंने यूज करा datedif bracket open start date comma end date comma quotation, I have used M quotation बंद एंटर। दोनों डेट के बीच में कितने मंथ का गैप है, दैट इज 55 मंथ्स। मैंने लिखा datedif ब्रैकेट ओपन करा, datedif ब्रैकेट ओपन करा, start date comma end date comma quotation, मैंने क्या लिखा डे, कोटेशन बंद ब्रैकेट बंद एंटर। यहाँ पे दोनों डेट के बीच में क्या निकाल के दिया हमें, डेज काउंट करके दे दिया। कितने डेज हुए, 1677 डेज का क्या है, डिफरेंट है।